हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्व इतिहास के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 6 मार्च 2024 के बोर्ड एग्जाम में इतिहास का पेपर देने वाले हैं, तो हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं जिसके लिए काफ़ी स्टूडेंट ने डिमांड की थी। आज का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो महत्वपूर्ण मानचित्र संबंधित प्रश्न से है, कैसे आपको मानचित्र को भरना है और उसके प्रश्नों को उत्तर कैसे आपको देना है, कौन कौन से वो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, सभी आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। इतिहास में आपको दस नंबर बिल्कुल पक्का करा के रहेंगे। जो आपका इतिहास में मानचित्र संबंधित प्रश्न से रहता है ना दस नंबर का, ये आज की इस वीडियो में बिल्कुल पक्का हो जाएगा। आज का ये वीडियो देख लो, दस नंबर समझ लीजिए कि आपका रखा है। छः मार्च के पेपर में सौ परसेंट ऐसे ही आप लोगों को करना है और जो मैं प्रश्न बताऊंगा ये पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, ये हमारे पास एक मानचित्र दिया हुआ है। देखिए पेपर में भी आपको सेम इसी तरीके से क्या है मानचित्र दिए जाएंगे। इतिहास में आपको मानचित्र दिया जाएगा इस तरह से और इसी में क्या है हमें दर्शाना है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर पांच प्रश्न हमें दिए होते हैं। क्या है, हमें पांच प्रश्न दिए जाते हैं। पांच प्रश्न का हमें क्या है उत्तर देना होता है। कॉपी में सबसे फर्स्ट में लिखेंगे, जैसा कि यहाँ पर पहला प्रश्न दिया हुआ है। देखिए सबसे फर्स्ट में क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि वह स्थान जहाँ गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। तो आपको पता होगा वह स्थान कहाँ है। वो स्थान जो है गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो लुम्बिनी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था स्टूडेंट? कहाँ पर हुआ था स्टूडेंट? लुम्बिनी में, जो कि कहाँ पर है ये आपको बताना, नेपाल में है। काफ़ी स्टूडेंट को पता होगा कि यहाँ पर है, नेपाल में है। अब यहाँ पर हमें क्या स्टूडेंट एक नंबर दे दिया जाएगा, एग्जामिनर के द्वारा एक नंबर दे दिया जाएगा। लेकिन यहाँ तक हमारा कोई भी काम क्या है अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। हमें क्या करना है, हमें मानचित्र में भी दर्शाना है ना कि लुम्बिनी कहाँ पर है, नेपाल कहाँ पर है। तो ये देखिए, ये भारत का मानचित्र है, पूरा मानचित्र दिया हुआ है। इसी में हम आपको बताएंगे। यहाँ पर मैं सबसे पहले अपना नाम लिख देता हूँ, हालांकि पेपर में आपको नाम नहीं लिखना है। नाम लिख दिया, रोल नंबर भी आप लिख देखते हैं कोई एक्स वाई जेड, डेट भी आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, जैसे छः मार्च को है पेपर आपको, तो छः मार्च दूसरा दो हज़ार चौबीस। स्टडी भी, डिवीजन भी, जो भी लिखना चाहें तो ये यहाँ पर हमने लिख दिया। अब उसके बाद में देखिए नेपाल कहाँ पर स्टूडेंट, देखिए नेपाल पर आपका जो कॉन्टिनेंट यहाँ पर रहता है, यहाँ पर देखिए नेपाल यहाँ पर आपका रहता है। देखिए ये आपका यहाँ पर नेपाल रहता है। नेपाल कहाँ पर है, यहाँ पर देखिए लुम्बिनी में हुआ था स्टूडेंट। तो लुम्बिनी में ये देखिए यहाँ पर हम पॉइंटर लेकर जाएंगे इस तरह से। फर्स्ट क्वेश्चन है तो हम इस तरह से लिख देंगे लुम्बिनी। आपके पास जो होगा क्वेश्चन बैंक होगा आपके पास। क्वेश्चन बैंक में भी आपको क्या है, क्वेश्चन बैंक में जितने भी क्वेश्चन होते हैं ना मानचित्र से संबंधित, सारे प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। बस आपको क्या ये पता होना चाहिए कि कौन सा राज्य कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें पता है तो आप आसानी से मानचित्र को भर पाएंगे। लुम्बिनी है ये पहला, यहाँ पर हम यहाँ पर नेपाल भी लिख देते हैं, आपको पता है तो यहाँ पर नेपाल लिख दीजिएगा। पॉइंटर आप लेकर जाकर कहीं पर भी लिख सकते हैं।
उसके बाद में देखिए जैसे पहला क्वेश्चन का आंसर हमने दे दिया है, दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, वह स्थान जहां अकबर का मकबरा स्थित है। तो वह स्थान जो मकबर का, जो अकबर जी का है मकबरा स्थित है, वो कहाँ पर स्थित है स्टूडेंट? वो आपका हो जाएगा सिकंदरा आगरा में। क्या हो जाएगा यहाँ पर? सिकंदरा हो जाएगा। मैं सही हूँ तो बिल्कुल कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि सर आप सही जा रहे हैं। सिकंदरा जो कि कहाँ पर है स्टूडेंट? आगरा में। देखिए आगरा में। तो इस तरह से हम लिख देंगे वह स्थान जहां अकबर का मकबरा स्थित है सिकंदरा। देखिए काफ़ी क्वेश्चन क्या है, इससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं और आपको क्या है राज्य पता है कि कौन सा स्थान कहाँ पर है। इतिहास में क्या है पुरानी चीज़ें से ही पूछी जाती हैं, पुरानी चीज़ें ही आपके पूछे जाएंगे मैप में भी। अब हमें मानचित्र में दर्शाना है तो आगरा कहाँ पर है? जहाँ पर ताजमहल है स्टूडेंट। और आगरा कहाँ पर पड़ता है? उत्तर प्रदेश राज्य में पड़ता है। तो ये जो हमारा कॉन्टिनेंट है पूरा, यानी ये जो हमारा स्टेट है पूरा उत्तर प्रदेश ही है। ये देखिए उत्तर प्रदेश, ये देखिए कितना बड़ा है, सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य भारत का उत्तर प्रदेश ही है, आप लोगों को पता होगा। देखिए ये उत्तर प्रदेश है। अब यहाँ पर क्या है, क्या पूछना गया है, मैं सिकंदरा आगरा ढूंढना है। तो सिकंदरा आगरा जो हो जाएगा आपका यहाँ पर हो जाएगा। तो इस तरह से हम पॉइंटर लेकर जाएंगे। हमारा क्या है दूसरा नंबर क्वेश्चन था, तो एग्जामिनर को भी पता चलेगा ना इस तरह से जब आप लिखेंगे। सिकंदरा हम लिख देंगे इस तरह से, नीचे हम आगरा लिख देते हैं। देखिए यहाँ पर भी हमने दर्शा दिया, पॉइंटर लेकर गए हमने दर्शा दिया। प्यार से पूरा क्या कोई गंदगी मत कीजिएगा, प्यार से आप इस तरह से लिख दीजिएगा, यानी इस तरह से आप जब लिखेंगे साफ सुथरा एग्जामिनर को भी देखने में अच्छा लगता है। ये भी हमारा हो गया। उसके बाद में देखिए तीसरा क्वेश्चन, वह स्थान जहां आनंद भवन स्थित है, ये आपको बताना है क्या स्थित है। आनंद भवन स्थित है, कहाँ पर स्थित है स्टूडेंट? ये आपका स्थित जो हो जाएगा ये प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है। कहाँ पर है? प्रयागराज। ब्रैकेट के अंदर हम क्या उत्तर प्रदेश लिख देते हैं इस तरह से, प्रयागराज उत्तर प्रदेश। ये मानचित्र आ गया। उत्तर प्रदेश में हमने बताया है, उत्तर प्रदेश आपको पता चल गया। प्रयागराज कहाँ पर है स्टूडेंट? प्रयागराज आपका यहाँ पर आ जाता है। तो हम इस तरह से पॉइंटर लेकर हम नीचे यहाँ पर आ जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, तीसरा पॉइंटर डाल देंगे, यानी तीसरा नंबर हमारा क्वेश्चन है ना। तो इस तरह से हम लिख देंगे तो एग्जामिनर को पता चलेगा कि भैया एग्जाम जो बच्चे ने सही से किया है। यहाँ पर पॉइंटर लगाया है। प्रयागराज क्या है, हम पॉइंटर लेकर जाकर हम खींच सकते हैं, कहीं पर लाइन हम लिख देते हैं, बस पॉइंट वहाँ पर होना चाहिए जहाँ पर यानी जो नाम लिखा गया है प्रयागराज, यहाँ पर हमने लिख दिया।
हो गया, ये भी हमारा हो गया। तीन नंबर क्वेश्चन था, इसका भी आंसर हमने अब दे दिया है। चार नंबर क्वेश्चन देखिए, वह स्थान जहां उत्तर प्रदेश की राजधानी है स्थित है, तो इसका आंसर हमें क्या स्टूडेंट बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे जो होनहार स्टूडेंट हैं उनको पता होगा। क्या है वो लखनऊ हो जाएगा, क्योंकि आपको बेसिक नॉलेज है पता होनी चाहिए और काफ़ी स्टूडेंट को पता भी होगा। मिनिमम मैं बात कर रहा हूँ जीरो परसेंट स्टूडेंट को नहीं पता होगा, लेकिन सभी को पता होगा जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं। तो वो लखनऊ में है। लखनऊ कहाँ पर स्टूडेंट पड़ जाता है, ये देखिए लखनऊ आपका पड़ जाता है यहाँ पर, ये देखिए लखनऊ यहाँ पर पड़ जाता है। तो मैं पॉइंटर लेकर यहाँ पर मैं लिख देता हूँ स्टूडेंट, समझ लीजिएगा। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है ना, तो चौथा नंबर क्वेश्चन का इस तरह से हम लिख देंगे। ये देखिए यहाँ पर हम लिख देंगे लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी। नई दिल्ली की राजधानी, भारत की राजधानी नई दिल्ली। अलग अलग जैसे कि उसके बाद में हिमाचल की हो जाएगी, जो पंजाब का हो जाएगा चंडीगढ़, अलग अलग राज उसकी हो जाएगी राजधानी। तो ये भी हमारा हो गया लखनऊ उत्तर प्रदेश। फिर देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन है जो कि आखिरी है कि वह स्थान जहां से उत्तर प्रदेश में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। तो 10 मई, यहाँ पर देखिए 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी कहाँ पर हुई थी, मेरठ में हुई थी स्टूडेंट, उत्तर प्रदेश के मेरठ में हुआ था। तो यहाँ पर हम लिख देंगे मेरठ, देखिए मेरठ हो जाएगा यहाँ पर, मेरठ उत्तर प्रदेश, ब्रैकेट के अंदर हम लिख दिया है। अट्ठा दस मई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी उत्तर प्रदेश में हुई थी। तो उत्तर प्रदेश का मेरठ कहाँ पर है स्टूडेंट, मेरठ आपका यहाँ पर पड़ जाता है। तो हम पॉइंटर लेकर जाकर इस तरह से हम लिख देते हैं। देखिए यहाँ पर हम लिख देते हैं मेरठ, प्यार से लिख देंगे। जो हमारा क्वेश्चन था चौथा नंबर क्वेश्चन था, लास्ट वाला क्वेश्चन था पांचवा नंबर, इस तरह से हम लिख देंगे उत्तर प्रदेश। अब एग्जामिनर प्यार से समझ जाएगा सारी चीज़ें कि बच्चे को तरीका मालूम है कैसे भरना चाहिए मानचित्र को, ऐसे ही भरना है। बस आपको क्या स्टेट पता होना चाहिए, जैसा कि ये आपका बिहार पड़ जाता है, फिर ये आपका क्या हो जाता है बांग्लादेश ही, तो पूरा बांग्लादेश है, फिर आपका पश्चिम बंगाल, फिर झारखंड आ जाता है, फिर यहाँ पर मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर उसके बाद में क्या है हरियाणा, दिल्ली, उसके बाद में हिमाचल, पंजाब, उसके बाद में जम्मू एंड कश्मीर, फिर गुजरात, फिर नीचे आ जाइए मुंबई पूरा, फिर तेलंगाना, केरल, सारी चीज़ें पड़ जाती हैं। बस आपको ये पता होना चाहिए कहाँ पर कौन सा राज्य है, क्या क्या होता है, पुरानी चीज़ें आपको मालूम होगी, सारी चीज़ें आप बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। और ऐसे ही मानचित्र को भरा जाता है। अब बात करते हैं जो प्रश्न के, जो मान आपका मानचित्र से संबंधित प्रश्न रहता है, आपको प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, आपके क्वेश्चन बैंक में। ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन बैंक वाला तैयार कर लीजिए, आपके पास जो भी क्वेश्चन बैंक है उसके सारे प्रश्नों को पढ़ लीजिए, सारी चीज़ें आपको मालूम रहेंगी। देखिए जैसा कि यहाँ पर पूछा गया गौतम बुद्ध का नाम क्या था, गौतम बुद्ध के जन्म कहाँ पर हुआ था, उन्होंने उपदेश कहाँ पर दिया था, उनका मकबरा कहाँ स्थित है, यानी अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है, उत्तर प्रदेश की राजधानी, मध्य प्रदेश की राजधानी, फिर क्या है यहाँ पर जैसे कि उसके बाद में पूछा जाएगा कि लोथल कहाँ पर स्थित है, गुजरात यानी मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है। इस तरह से इतिहास में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। और मानचित्र भरने का सबसे बेस्ट तरीका आज की इस वीडियो में बता दिया है, पेपर में भी आप भर लीजिएगा, इसी तरीके से भरना है। और जिस तरह से हमने बताया ना स्टूडेंट, ऐसे तरीके से आपको क्या सारे प्रश्नों को उत्तर देना है। जैसे पहले प्रश्न का था हमारा लुम्बिनी नेपाल हो गया, दूसरे का जो था हमारा सिकंदरा आगरा हो गया, तीसरा जो था हमारा प्रयाग उत्तर प्रदेश, चौथा लखनऊ, फिर उसके बाद में जो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई मेरठ में हुई थी। हमने इस तरह से लिख दिया है, ऐसे ही आपको इतिहास में लिखना है, पूरा डाउट हमने क्लियर कर दिया है। पांच प्रश्न होते हैं, दस क्वेश्चन यानी दस नंबर आपको दिया जाता है, प्रत्येक प्रश्न पर दो नंबर। तो इस वीडियो में स्टूडेंट इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।